नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम गुरु एकेडमी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आठ मई दो हज़ार अठारह के Current Affairs पे। तो आइए देखते हैं आज आठ मई को कौन कौन सी ऐसी नेशनल और इंटरनेशनल हेडलाइंस हैं न्यूज़पेपर में जो हमारे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं और हमारे करंट अफेयर का पार्ट हैं। इस चैनल से daily current affairs, monthly current affairs और जीएस का ऑटोमेटिक अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन में प्रेस करना मत भूलिए और वीडियो को देखने के बाद इसको लाइक करके इसके लिंक को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर भी कर दीजिए ताकि और लोग भी इस वीडियो को देखें, इस करंट अफेयर से लाभान्वित हो सकें। और अब आप जीएस और करंट अफेयर का अपडेट पाने के लिए हमारी website W W W dot exam Guru academy dot com पर भी जा सकते हैं। और अब आप टेलीग्राम तथा व्हाट्सएप पर भी हमारे जीएस और करंट अफेयर का अपडेट पा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर सेशन। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस व्यक्ति को पंद्रहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए ये व्यक्ति है अशोक लाहिड़ी। तो आपको याद रखना है कि अशोक लाहिड़ी को पंद्रहवें वित्त आयोग का पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त किया गया है। और देखिए जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट और एग्जाम में पूछे जाने की संभावना वाला प्रश्न है यह है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष का नाम। तो देखिए इनका नाम है एन के सिंह यानी कि नंद किशोर सिंह। तो देखिए आपको एन के सिंह और नंद किशोर सिंह दोनों लिखा मिल सकता है एग्जाम में, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको दो पॉइंट मिल गए आपके एग्जाम के लिए। पहला ये कि पंद्रहवें वित्त आयोग के हाल ही में पूर्णकालिक सदस्य के रूप में अपॉइंट किया गया है अशोक लाहिड़ी को, और जो पंद्रहवां वित्त आयोग है इसके अध्यक्ष हैं एन के सिंह यानी कि नंद किशोर सिंह। तो आप ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व रेड क्रॉस दिवस जो है ये आठ मई को मनाया जाता है और ये दिवस जो है रेड क्रॉस के संस्थापक और शांति के लिए पहले नोबेल पुरस्कार विजेता हेनरी ड्यूनेंट के जन्मदिन आठ मई अठारह सौ अट्ठाईस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और देखिए जो हेनरी ड्यूनेंट थे इन्होंने वर्ल्ड वार के समय जो घायल सैनिक थे उनकी सेवा की थी, उनका इलाज किया था और इसी के लिए उनको शांति के पहले नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और देखिए रेड क्रॉस जो है ये एक गैर सरकारी संगठन यानी कि नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं एन जी ओ। और देखिए रेड क्रॉस की स्थापना जो है ये अठारह सौ तिरसठ में हुई थी और रेड क्रॉस का उद्देश्य रोगियों, घायलों तथा युद्धकालीन बंदियों की देखरेख करना है। और देखिए एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न है कि रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पे है? तो देखिए विश्व रेड क्रॉस का मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। और जो भारत है, ठीक है, भारत में वर्ष उन्नीस सौ बीस में भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी का गठन हुआ था। तो आपको जो है विश्व रेड क्रॉस दिवस के बारे में याद रखना है कि विश्व रेड क्रॉस दिवस आठ मई को हर साल मनाया जाता है और ये मनाया जाता है विश्व रेड क्रॉस के संस्थापक हेनरी ड्यूनेट के जन्मदिन के अवसर पर। और इसके साथ आपको दो और चीज़ें याद रखनी है। पहला ये कि जो रेड क्रॉस है इसका स्थापना अठारह सौ तिरसठ में हुआ था और इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है तथा भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी का गठन उन्नीस सौ बीस में हुआ था। तो आप रेड क्रॉस के बारे में ये सभी जानकारी याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है, किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है? तो देखिए ये भी आठ मई को ही मनाया जाता है। तो आठ मई को आपको याद रखना है कि दो तिथियां मिल गई आपको, विश्व रेड क्रॉस दिवस और अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस। तो आप याद रखिएगा कि आठ मई को अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है और विश्व रेड क्रॉस दिवस भी मनाया जाता है। और देखिए दो हज़ार अठारह का जो अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस है इसकी थीम है thalassemia past present and future documenting progress and patients need world wide. तो आप याद रखिएगा कि आठ मई को हर साल विश्व थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है और दो हज़ार अठारह का जो विश्व थैलेसीमिया दिवस है इसकी थीम है thalassemia past present and future documenting progress and patients needs world wide. तो आप ये दोनों चीज़ याद रखिएगा। अब थोड़ा सा हम थैलेसीमिया के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए थैलेसीमिया के बारे में कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि ये किस प्रकार की बीमारी है। तो थोड़ा सा हम करंट अफेयर के दौरान बायोलॉजी पे चले जाते हैं। देखिए थैलेसीमिया जो है ये बच्चों को माता पिता से आनुवंशिक तौर पर मिलने वाला रक्त रोग है। तो देखिए रेलवे के एग्जाम में, ssc, बैंक और upsc और पीसीएस के एग्जाम में भी ये प्रश्न पूछा गया है कि थैलेसीमिया जो है किस प्रकार की बीमारी है, या फिर आपको ऐसे प्रश्न देखने को मिल जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी आनुवंशिक बीमारी है। तो आप याद रखिएगा कि थैलेसीमिया जो है ये एक आनुवंशिक बीमारी है। देखिए आनुवंशिक बीमारियां वो होती हैं जो माता पिता से बच्चों में आती हैं। और देखिए इस रोग के होने पर शरीर की जो है हीमोग्लोबिन का निर्माण है ये प्रक्रिया गड़बड़ हो जाती है, यानी कि हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन जो है ये डिस्टर्ब हो जाता है और इसके कारण रक्त क्षीणता यानी कि एनीमिया के लक्षण प्रकट हो जाते हैं। और इसकी पहचान जो है तीन माह की आयु के बाद होती है, यानी कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसके तीन महीने के बाद पता चलता है कि उसको एनीमिया है। और देखिए जिस बच्चे को थैलेसीमिया की बीमारी हो जाती है वो जो है उसके अंदर रक्त की भारी कमी होने लगती है, यानी कि उसके अंदर जो ब्लड है उसकी कमी होने लगती है और उसके कारण उसे बार बार खून चढ़ाने की आवश्यकता पड़ती है। तो आप याद रखिएगा थैलेसीमिया के बारे में ये सभी चीज़ें, इससे आपका जो है सभी परीक्षाएं आपकी कवर हो जाएंगी, यानी कि upsc से लगाए ग्रुप डी तक सभी परीक्षाएं कवर हो जाएंगी इतने ही मटेरियल से। तो देखिए यहाँ पे कई सारे फैक्ट हैं। पहला ये कि थैलेसीमिया जो है ये आनुवंशिक बीमारी है और इस बीमारी के होने के बाद जो मनुष्य है इसके शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी होने लगती है, जिसके कारण एनीमिया हो जाता है। और जो थैलेसीमिया है इसकी पहचान बच्चे के जन्म के तीन माह के बाद ही हो पाती है कि थैलेसीमिया उसको हुआ है। और इसमें जो है जो बच्चा होता है उसके शरीर में रक्त की भारी कमी होने लगती है, इसलिए बार बार उसको खून चढ़ाना पड़ता है अलग से। तो आप थैलेसीमिया के बारे में ये सभी चीज़ें याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ दवाओं की तस्करी से निपटने के लिए सूचना और अन्य पहलुओं के आदान प्रदान के सहयोग के लिए समझौता किया है?
तो देखिए ये समझौता किया है भारत ने श्रीलंका के साथ। तो आपको याद रखना है कि हाल ही में भारत ने श्रीलंका के साथ दवाओं की तस्करी से निपटने के लिए सूचना एवं अन्य पहलुओं के आदान प्रदान के सहयोग के लिए एक समझौता किया है। और देखिए ये प्रश्न जो है अगले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस प्रकार के प्रश्नों का ट्रेंड चल रहा है और इस प्रकार के प्रश्न पी सी एस वगैरह में बहुत पूछे जा रहे हैं। और देखिए ये निर्णय जो है ये भारत के नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एन सी बी और श्रीलंका के पुलिस नारकोटिक्स ब्यूरो यानी कि पी एन बी ने नशीले पदार्थों, ड्रग्स और साइकोट्रॉपिक पदार्थ और संबंधित मामलों पर प्रतिनिधियों के बीच नई दिल्ली में आयोजित तीसरी द्विपक्षीय बैठक में लिया। तो आप ये सभी चीज़ें याद रखिएगा। अब बात करते हैं श्रीलंका की। देखिए श्रीलंका की राजधानी कोलंबो है और श्रीलंका की मुद्रा यानी कि करेंसी है श्रीलंकन रूपी और श्रीलंका के राष्ट्रपति का नाम है मैत्रीपाल सिरिसेना। तो आप श्रीलंका के बारे में ये तीनों पॉइंट याद रखिएगा, क्योंकि ये तीनों के तीनों पॉइंट सभी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस व्यक्ति ने रूस के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली? तो देखिए ये व्यक्ति हैं व्लादिमीर पुतिन, जो कि चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं रूस के। तो देखिए इन्होंने चौथी बार चुनाव जीता है अभी हाल ही में राष्ट्रपति का, और अभी कुछ दिनों पहले इन्होंने शपथ भी ले ली है राष्ट्रपति पद की। और देखिए रूस के राष्ट्रपति का कार्यकाल जो है ये छः वर्ष का होता है और इस पॉइंट को आपको याद रखना है। और देखिए रूस के राष्ट्रपति के रूप में ये पुतिन का चौथा कार्यकाल होगा, ये भी याद रखिएगा। और देखिए जो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, इन्होंने मई सन दो हज़ार में रूस के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ग्रहण किया था पहली बार, यानी कि ये पहली बार सन दो हज़ार में राष्ट्रपति बने थे रूस के, और तब से ये लगातार चौथी बार अब जो है राष्ट्रपति बनने जा रहे हैं रूस के। तो आप रूस के बारे में ये सभी पॉइंट याद रखिएगा। अब थोड़ा सा हम रूस यानी कि रसिया के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए रसिया की कैपिटल है मास्को और रसिया की करेंसी है रसियन रूबल। तो देखिए ये दोनों पॉइंट एग्जाम में पूछे गए हैं रसिया के बारे में, तो आप याद रखिएगा कि रूस की कैपिटल मास्को है और रूस की मुद्रा है रसियन रूबल। अगला प्रश्न है, हाल ही में नीति आयोग ने भारत में कम विकसित जिलों के किसानों को फसल उत्पादन अनुमान की समय पर जानकारी देने के लिए किस संस्थान के साथ एक करार किया है? तो देखिए ये संस्थान है आई बी एम। तो आप याद रखिएगा कि हाल ही में भारत के नीति आयोग यानी कि National Institute of Transforming India ने आई बी एम के साथ भारत के जो कम विकसित जिले हैं इनके किसानों को फसल उत्पादन अनुमान की समय पर जानकारी देने के लिए आई बी एम के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। और देखिए नीति आयोग के वर्तमान में जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं इनका नाम है अमिताभ कांत, और ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो आप याद रखिएगा कि नीति आयोग के वर्तमान मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं अमिताभ कांत, और अमिताभ कांत तथा आई बी एम इंडिया के प्रबंध निदेशक यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर करण बाजवा की मौजूदगी में इस आशय पत्र पर हाल ही में हस्ताक्षर हुआ है।
और देखिए ये जो किसानों को फसल उत्पादन अनुमान की समय पर जानकारी देने के लिए आई बी एम के साथ जो समझौता हुआ है, इसका उद्देश्य फसल उत्पादन और मिट्टी की उत्पादकता बढ़ाने, कृषि इनपुट को नियंत्रित करने तथा समग्र रूप से किसानों की आय बढ़ाने के लिए मिलकर काम करना है, ताकि किसानों को पहले से अधिक जानकारी देने के लिए तकनीकी का इस्तेमाल किया जा सके। और देखिए इस परियोजना के पहले चरण में असम, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के दस कम विकसित जिलों के लिए मॉडल विकसित करने पर जोर दिया जाएगा। तो आप इन राज्यों का नाम याद रखिएगा और साथ ही में इस एग्रीमेंट के बारे में याद रखिएगा। तो देखिए ये प्रश्न जो है एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, क्योंकि ये नीति आयोग से जुड़ा हुआ है और इससे जो है हमारे भारत का ग्रामीण विकास जुड़ा हुआ है और इसमें एग्रीकल्चर भी जुड़ा हुआ है। अब थोड़ा सा हम नीति आयोग पर चर्चा करेंगे, क्योंकि भारत के सभी परीक्षाओं में नीति आयोग के बारे में कुछ न कुछ जरूर पूछा जाता है। तो देखिए सबसे पहले तो आप याद रखिएगा कि अमिताभ कांत जो हैं ये नीति आयोग के वर्तमान चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं और नीति आयोग का अध्यक्ष जो है ये प्रधानमंत्री होता है भारत का। और नीति जो है इसका फुल फॉर्म है National Institute for Transforming India और इसका फुल फॉर्म जो है वनडे एग्जाम्स में खास तौर से पूछा गया है। तो ssc, बैंक और रेलवे वाले याद रखिएगा कि नीति का फुल फॉर्म है National Institute for Transforming India. और देखिए एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो डेट याद रख लीजिए। देखिए एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को नीति आयोग की स्थापना हुई थी। और देखिए नीति आयोग का हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय है नई दिल्ली में। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो एग्जाम में पूछा जाता है कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है, तो देखिए नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है और वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी। तो आप ये सभी पॉइंट याद रखिएगा नीति आयोग के बारे में, क्योंकि इनमें से कहीं ना कहीं आपको एक प्रश्न देखने को मिल जाएगा आपके सभी आगामी परीक्षाओं में। अगला प्रश्न है, कौन सा अमेरिकी राज्य यू के को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? तो देखिए यहाँ पे एक राज्य की बात हो रही है जिसने किसी देश को पीछे छोड़ दिया है और ये जो है दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था बन गया है। देखिए ये राज्य है अमेरिका का कैलिफोर्निया राज्य। तो आपको याद रखना है कि अमेरिका का जो कैलिफोर्निया राज्य है ये यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़ते हुए दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था यानी कि इकोनॉमी बन गया है। और देखिए जो नवीनतम संघीय आंकड़ा है इसके मुताबिक अमेरिकी राज्य कैलिफोर्निया की अर्थव्यवस्था दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है, जिसने ब्रिटेन को पीछे छोड़ दिया है और दो दशमलव सात ट्रिलियन डॉलर सकल घरेलू उत्पाद के साथ कैलिफोर्निया अब केवल अमेरिका, चीन, जापान और जर्मनी के पीछे है। तो देखिए यहाँ पे एक पॉइंट और याद रखिएगा कि जो दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है ये है अमेरिका की, और अमेरिका के बाद चीन का नंबर है और चीन के बाद तीसरे नंबर पे जापान है और चौथे नंबर पर जर्मनी है। और इस समय अगर हम क्रम की बात करें तो देखिए एक स्टेट यानी कि एक राज्य जो है अमेरिका के का केवल ये यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़कर पांचवा सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था बन गया है।
दुनिया का। तो आप ये सभी पॉइंट याद रखिएगा। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। देखिए अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने किस देश के बीच दोहरे कराधान बचाव समझौते में संशोधन प्रोटोकॉल को अधिसूचित किया है? तो देखिए ये देश है कुवैत। तो आप याद रखिएगा कि हाल ही में भारत और कुवैत के बीच में भारत के केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने दोहरे कराधान बचाव समझौते में संशोधन प्रोटोकॉल जो हुआ था उसको अधिसूचित किया है। और देखिए इसकी मुख्य बातें जो हैं इसको भी आप जान लीजिए। देखिए इस प्रोटोकॉल से सी बी डी टी यानी कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड और मंत्रालय के बीच स्वतः और नियमित आधार पर आंकड़े और जानकारी साझा करने की सुविधा होगी। और देखिए इसके तहत स्थायी खाता संख्या जिसको आप कहते हैं पैन नंबर, ठीक है, यानी कि पैन नंबर, कारपोरेट कंपनियों से संबंधित आंकड़े, कारपोरेट कंपनियों के आयकर रिटर्न, कारपोरेट कंपनियों द्वारा रजिस्ट्रार के पास दर्ज की गई वित्तीय जानकारी, शेयर आवंटन का रिटर्न, लेखा परीक्षा रिपोर्ट और बैंक से कारपोरेट कंपनियों से संबंधित वित्तीय लेन देन का विवरण साझा किया जा सकेगा। तो आप इस संशोधन के बारे में याद रखिएगा कि इसके अंतर्गत कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो आप सबसे पहले याद रखिएगा कि हाल ही में भारत और कुवैत के बीच में भारत के केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सी बी डी टी ने दोहरे कराधान बचाव समझौते में संशोधन प्रोटोकॉल को हाल ही में अधिसूचित किया है। और इसके तहत जो बातें हैं वो यहाँ पे लिखी हुई हैं, इसको आप वीडियो को रोककर एक बार फिर से पढ़ लीजिएगा। आप थोड़ा सा हम कुवैत के बारे में जान लेते हैं क्योंकि यहाँ पे कुवैत पे चर्चा हो रही है। देखिए कुवैत की कैपिटल है कुवैत सिटी और कुवैत की करेंसी है कुवैती दिनार। तो देखिए सभी परीक्षाओं में मैचिंग के लिए देता है कि किस राज्य की या फिर किस देश की कौन सी राजधानी है। तो इधर आपको लिस्ट ए और इधर लिस्ट बी मिल जाएगा, इधर देश की या फिर राज्य की रा, राज्य का नाम मिल जाएगा और इधर उसकी राजधानी लिखी होगी। तो आप जितना भी फैक्ट मैं बताता हूँ उसको याद रखा कीजिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए देश का नाम तो होगा, यहाँ पे जो है करेंसी का नाम भी हो सकता है या फिर यहाँ पे जो है उसके राजधानी का नाम हो सकता है। तो ये सभी चीज़ें जो है ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप याद रखिएगा कि कुवैत की कैपिटल कुवैत सिटी है और कुवैत की करेंसी है कुवैती दिनार। अगला प्रश्न है, हाल ही में अरुण दाते का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र में अपने योगदान के लिए जाने जाते हैं? तो देखिए अरुण दाते जी जो हैं ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे और ये मराठी संगीत में अपने योगदान के लिए जाने जाते हैं। और देखिए अरुण दाते जो है ये अपने लोकप्रिय गीत शुक्र तारा के लिए जाने जाते हैं और हाल ही में इनका निधन हो गया है। ये जो है चौरासी वर्ष के थे। और देखिए ये राज्य सरकार के यानी कि महाराष्ट्र सरकार के गजानन राव वातव पुरस्कार के पहले प्राप्तकर्ता थे। तो देखिए इनके साथ जो है कोई फर्स्ट इवेंट जुड़ा हुआ है, इसलिए जो है इनका नाम इंपॉर्टेंट बन गया है यहाँ पे। तो आप अरुण दाते का नाम याद रखिएगा, इनका हाल ही में अभी निधन हो गया है और ये मराठी संगीत में अपने योगदान के लिए जाने जाते हैं। और इनका एक लोकप्रिय संगीत था शुक्र तारा और इसके लिए जो है ये काफ़ी फेमस हुए थे।
अगला प्रश्न है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में पूर्व मुख्यमंत्रियों को सरकारी आवास खाली करने का आदेश दिया है? तो देखिए ये राज्य है उत्तर प्रदेश। तो देखिए ये प्रश्न जो है उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं में तो पूछा ही जाएगा, लेकिन ये जो है ऑल इंडिया लेवल का प्रश्न बनेगा। तो आप याद रखिएगा कि हाल ही में भारत के सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में पूर्व मुख्यमंत्रियों को सरकारी आवास खाली करने का आदेश दिया है। और देखिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा सात मई दो हज़ार अठारह को उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्रियों के आवास से संबंधित महत्वपूर्ण फैसला सुनाया गया और इसके जो विभिन्न पहलू हैं ये हैं। देखिए सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार सभी पूर्व मुख्यमंत्रियों को अपने सरकारी आवास खाली करने होंगे। ये सात मई दो हज़ार अठारह को सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा। और देखिए सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार उत्तर प्रदेश में पूर्व मुख्यमंत्री को अब सरकारी बंगला नहीं मिलेगा। और जो सुप्रीम कोर्ट है इसके द्वारा जारी आदेश के बाद अब पिछले मुख्यमंत्रियों जैसे अखिलेश यादव, मायावती, कल्याण सिंह आदि को अपने आवास अब खाली करने होंगे। तो देखिए ये लोग सरकारी पैसे पे बहुत ऐश कर रहे थे, आम जनता जो है इनका कोई इनकी कोई चिंता नहीं इनको। ये अपने लिए पहले ही कानून बना चुके थे कि अगर हम मतलब मेरा कार्यकाल अगर समाप्त हो जाता है मुख्यमंत्री के रूप में तो मुझे सरकारी आवास मिला रहा है। ये चाहते थे कि मैं ज़िंदगी भर चांदी काटते रहूँ। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप जो है केवल पाँच साल के लिए मुख्यमंत्री बनते हैं तो आप ज़िंदगी भर जनता के पैसे पर जो है ऐश क्यों करेंगे, क्योंकि जिस राज राजा का राज राज्यकाल समाप्त हो जाता है उसको जो है फिर आम नागरिक की तरह रहना पड़ता है। इसलिए जो है आप सरकारी आवास को खाली कीजिए और आम नागरिकों की तरह ज़िंदगी बिताइए। आप जो है अब राजा नहीं रहें उत्तर प्रदेश के। तो कुछ इस प्रकार का स्टेटमेंट दिया था सुप्रीम कोर्ट ने। तो आप याद रखिएगा कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के आदेश आदेशानुसार उत्तर प्रदेश में जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं इनको अब सरकारी आवास खाली करना पड़ेगा। अब थोड़ा सा उत्तर प्रदेश के बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है जो कि नवाबों के शहर के नाम से विख्यात है और लखनऊ जो है ये गोमती नदी के किनारे स्थित है और ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और देखिए उत्तर प्रदेश के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं यह हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं राम नाईक। और उत्तर प्रदेश जो है इसके टोटल नौ पड़ोसी राज्य हैं और इसकी एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल के साथ लगती है। और ये प्रश्न भी कई बार यूपी पीसीएस और उत्तर प्रदेश के छोटे मोटे जितने भी एग्जाम हैं सब में पूछा गया है। तो आप याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश के टोटल नौ पड़ोसी राज्य हैं और इन राज्यों का नाम जान लीजिए। देखिए पहला राज्य है उत्तराखंड, दूसरा है हिमाचल प्रदेश, तीसरा है हरियाणा, चौथा है दिल्ली, पांचवा है राजस्थान, छठवां है मध्य प्रदेश, सातवां है छत्तीसगढ़ और आठवां है झारखंड तथा नौवां बिहार। यानी कि ये टोटल नौ राज्य जो हैं ये उत्तर प्रदेश के पड़ोसी राज्य हैं, ठीक है। यानी कि ये उत्तर प्रदेश से सीमा बनाते हैं। और ये उत्तर प्रदेश का एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है जो कि नेपाल के साथ लगता है। तो आप इन सभी राज्यों के नाम जो यहाँ पे लिखे हुए हैं इनको मैप में लोकेट भी कर सकते हैं। तो आइए लोकेट करते हैं। देखिए ये आपका येलो कलर का पार्ट जो है ये उत्तर प्रदेश है और इसके बगल में आपको उत्तराखंड दिख रहा है, फिर उसके बाद हिमाचल प्रदेश दिख रहा है सीमा बनाता हुआ, उसके बाद हरियाणा दिख रहा है, फिर यहाँ पे छोटा सा दिख रहा है रेड पार्ट जो है ये दिल्ली है, ये भी उत्तर प्रदेश से सीमा बनाता है।
और उसके बाद राजस्थान का नंबर आता है और उसके बगल में आपको मध्य प्रदेश दिख रहा है, ये भी उत्तर प्रदेश सीमा बनाता है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए छत्तीसगढ़ जो है ये भी उत्तर प्रदेश से सीमा बनाता है। उसके बाद झारखंड का नंबर आता है, ये भी जो है उत्तर प्रदेश से सीमा बनाता है। और जो नौवां राज्य ये है बिहार, ये भी उत्तर प्रदेश से सीमा बनाता है। और यहाँ पे देखिए नेपाल दिख रहा होगा आपको, नेपाल जो है ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है उत्तर प्रदेश से। तो आप याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश के नौ पड़ोसी राज्य हैं और इसकी एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल के साथ लगती है। तो आज का करंट अफेयर समाप्त होता है और आज के करंट अफेयर पे आधारित यानी कि आठ मई दो हज़ार अठारह के करंट अफेयर पे आधारित टेस्ट सीरीज को आइए सॉल्व करते हैं और चेक करते हैं कि आज आपको कितना याद हुआ करंट अफेयर में। तो देखिए आपको कमेंट बॉक्स में बताते रहना है सभी प्रश्नों का उत्तर और लास्ट में बताना है कि आज आपने टोटल क्वेश्चंस में से कितना स्कोर किया है। तो आप अपना स्कोर जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और साथ ही में उत्तर भी बताते चलिएगा हर प्रश्न का। तो आज का पहला प्रश्न है, विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो आपके सामने चार विकल्प हैं। विकल्प ए है सात मई को, बी है पाँच मई को, सी है चार मई को और डी है आठ मई को। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है। आपको मैं पाँच सेकंड का समय देता हूँ। दूसरा प्रश्न है, किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है? तो देखिए फिर आपके सामने चार विकल्प हैं। विकल्प ए है तीन मई को, बी है चार मई को, सी है पाँच मई को और डी है आठ मई को। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, आपको मैं दस सेकंड का समय देता हूं फिर से। आज के करंट अफेयर का तीसरा प्रश्न है, कौन सा अमेरिकी राज्य यू के को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? तो आपको मैं चार विकल्प देता हूं। पहला विकल्प है फ्लोरिडा, दूसरा विकल्प है टेक्सास, तीसरा विकल्प है अलास्का और चौथा विकल्प है कैलिफोर्निया। तो आपको बताना है कि कौन सा अमेरिकी राज्य यू के को पीछे छोड़कर दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था बन गया है वर्तमान में। तो आपका समय स्टार्ट होता है। आज का चौथा करंट अफेयर का प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को पंद्रहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फिर से सुनिए। हाल ही में किस व्यक्ति को पंद्रहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आपके सामने चार विकल्प हैं। पहला विकल्प है अशोक लाहिड़ी को, विकल्प दूसरा है दीपक लाहिड़ी को और विकल्प सी है कमल हंसराज को, विकल्प डी है झुम्पा लाहिड़ी को। तो आपका समय अभी स्टार्ट होता है।
और आज के करंट अफेयर का पांचवा प्रश्न है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में पूर्व मुख्यमंत्रियों को सरकारी आवास खाली करने का आदेश दिया है? तो आपके सामने फिर चार विकल्प हैं। विकल्प ए है बिहार, बी है पश्चिम बंगाल, सी है असम और डी है उत्तर प्रदेश। तो आपका समय स्टार्ट होता है अब। तो आपका समय अब समाप्त होता है और ये टेस्ट यहीं समाप्त होता है। तो आप जल्दी से सभी लोग जो है अपना स्कोर बता दीजिए कि आज आपने पाँच में से टोटल कितना स्कोर किया है। जिन लोगों ने पाँच में से पाँचों स्कोर किया है उनको बहुत बहुत बधाई, अब वो सफलता के काफ़ी करीब हैं। और जिनका पाँच में से पाँच स्कोर नहीं हो पा रहा है वो कोशिश जारी रखें और एक बार फिर से इस वीडियो को देखें और वीडियो को देखने के बाद इस टेस्ट सीरीज़ को सॉल्व करें, उनका भी पाँच में से पाँच स्कोर हो जाएगा और उनको सारे के सारे प्रश्न आज ही याद हो जाएंगे। तो देखिए ये है आज के प्रश्न का आंसर की। तो आप इससे अपने सभी प्रश्नों का उत्तर मिला लीजिए और अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। तो आज का करंट अफेयर सेशन ही समाप्त होता है। आपका काम है वीडियो को लाइक कर देना और लाइक करने के बाद इसके लिंक को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कर देना। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो आप जो है लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.